एलॉलूया प्रेज़ लॉर्ड सबको जई मस्यखी फिर से प्रभू नमें यह संगतिधी आरहत такой भी खटा किया प्रभु के वच्छन पढ़ने के लिए सुनने के लिए और समझने के लिए प्रभु ने यह मैं आज का यह समय दिया अध्यन करने के लिए प्रभू को प्रभु के स्थुति हो आज का जो विसाई है दाउद के विसाई में दाउद को प्रभू ने यह आसिस दी थी कि तेरा सियासन पर बेटने वाले की कभी कमी नहोगी और सदा तेरा सियासन तेरा राज यूगा नुयूग रहेगा और दाउद जो यहुदा का बेटा हो था यहुदा जो कूल है उसका बेटा था उसके सियासन पर कभी भी उसकी कमी नहोगी ऐसे भविस्यवाने की गई थी लेकिन उसका ही बेटे का बेटे का बेटे का जब योयाकिम आया उसने जो सारी गलती करी तो एक स्राब दिया गया था कि अब ये दाउद ये यहुदा का जो राज्य है उसका मैं मिटा दूँगा और वहां अंत हो जाएगा तो ये दोनों जो बात है कि ये दाउद जो यहुदा का सेर कहा जाता या यहुदा का बड़ा प्रभु का नभी कहा जाता है वो दाउद के लिए वो राजा के लिए ऐसी वो बड़ा राजा भी उससे कहा जाता है वो राजा के लिए आसिस का वच्चन और उसके बेटे के लिए कहा गया कि अब अंत हो जाएगा ये लोग सारी चर्चा करते है कि ये श्मसी कैसे दाउद के कुल में वो राजा हो सकता है क्योंकि एक बविस्वानी है कि दाउद के यहुदा के जो राज है उसका अंत होगा और एक साभी है कि दाउद के राज का कभी अंत न होगा तो ये दोनों बावी सिवानी के बारे में हम आज थोड़े ब्रवु के वचन से अध्यन करेगे आउ प्रात्नागर इपने सरगों जुकाएगे पिता हम येश्व मसी के नाम में है जुकते है आज के दिन के लिए धन्यवाद आपने हमें इखटा किया पिता येश्व मसी के नाम में हमें हर एक के लिए आसिस मांगता हूँ आमेन प्रभु परमेश्वर उसके पिता दाउद का सिहासन उसको देगा तो यहाँ पे येश्व मसी के लिए एक बविस्यवानी हो गई कि वो यही है जो दाउद के सिहासन पर बेठेगा यह बात हम यहाँ पे देखते हैं के सियासन पर डाउद के डाउद जो राजा उसका बेटा राज करेगा तो ये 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 शुमसी के लिए याद फरिस्ता कहता है दूसरे एक बात देखते हैं मत्ती पहला द्याई ग्यारापद ये जो डाउद के जो बच्चे के बच्चे उसमें बच्चा था जो सारे डाउद के बच्चे ने यहुदा के लिखा ऐसे माला जाता है कि यहुदा के सारे राजा जो थे उसमें ये युवास भी था और ये यहुदा का राज चलता था एक इस्राइल का राज था एक यहुदा का राज हो गया था और उसका जो युवा इसका बेटा यहया यकुन्या यहां यकुन्या यकुन्या यहां ग्यारा पद और बंदी होकर बेबिलों जाने के समय में योशिया से यकुन्या और उसके भाई उत्पन हुए उसके सारे भाई अब यह जो यहाँ पे अंत हो गया दाउत का राज बंध हो गया पहला इत्यास की स्रादिया आई उसका 15-16 पद यदि पढ़े तो यह योश्या था उसके जो बेटे थे उसमें योयाकिम और उसने राज किया और यह योयाकिम के आने के वज़े से जो उसने सारे गलतिया करी उसके लिए परमेश्वर बड़ा गुस्सा हो गया और कह दिया कि अब यह सियासन या यह दाउत यहुदा का राज है उसको मैं अन्त कर दूंगा तो उसका जो बेटा है यह है योयाकिम या फिर क्या लिखा है वहाँ पर उसका बेटा योयाकिम है उसका या फिर हिंदी में यहो यकोन्या जो हिंदी में है तीस्वा पद देखेगे उसके लिए क्या भविस्यानी की गई थी दाउत के बेटे के बेटा यानि यहुदा के सामराजय में यह जो राजा था तीस्वा पद यर्मिया चटीस और इसलिए यहुदा के राजा यहोयाकीम की विशे में यो कहता है कि उसका कोई डाउत की गद्दी पर विराजमान न रहे गा तो यहाँ पर कह दिया यह आदमी रितना सारा नुकसान किया है यह आदमी ने हमारे परमेसर के लोगों को परिसान किया है और उसने सारी ऐसी गल्तिया जो उसके विशय में पुस्तकों में लिखी है वो सारी गल्ति की इसलिए परमेस्वन ने क्या स्राप दे दिया फिर से पढ़ेगे इसलिए यहोवा यहुदा के राजा यहोयाकीम के विशय में यह कहता है कि उसका कोई दाउद की गद्धी पर विराजमान कोई न होगा तो दाउद की गद्धी बंद हो जाएगी यहां लिखा है दूसरा इत्यास चक्तिस वाध्याई आठ वापत देखे तो यह यहाकीम या फिर हिंदी में दूसरा कुछ वर्ड भी है यहाकीम की और काम और उसने जो जो गिनोने काम किये और उसमें जो जो बुराइया पाई गई वह इसराइल और यहुदा के राजाओं के इतिहास की पुस्तत में लिखी है तो ये योहयाकीम जो है योश्या का बेटा, उसके बेटे के बाद जो दुसरा सब्दा आता है योह याचिन, वो जो आता है उसके बाद बंध हो गया सामराज्य यहुदा का, आठवापद पढ़ेकते हैं यहाँ पे योहयाकीम की सारी गंदी हरकते सारी किताब में लिख और खराब काम, और उसमें जो जो बुराइयां पाई गई, वह इसराइल और यहुदा के राजाओं के इतिहास की पुस्तक में लिखी हैं यहाँ पे लिखाए इसराइल के राज्य हो यहुदा के राज्य हो यहुदा के राज्य हो उनके किताबों में, सारा राज्य हो में ये बात लिखी है, और उसका पुत्र यहयाकिन उसके स्थान पर राज्य करने लगा, तो यहयाकिम का बेटा यहयाचिन, यहकिन, उसने राज किया, तब वो आठ साल का था और राज किया, और सिर्फ तीन महीने, दस दिन उसका राज चला, और उसने भी गलती परमेस्वर के विरुद में की, और ये छोटा बेटा जो है, उसको बाबिलोन में लिया जाता है, दुसरा राजा, चब्विस फाद्याई, पंद्रा पद में दिखते हैं, यह जो यहयाचिन है, यहयाकिम का बेटा, उसको बाबिलोन में लिके जाते है, उसकी मा को भी लिके जाते है, वो सारे लोग जो है वो सब को लेके जा रहे उनको बाबिलोन में लेके जाते और वहाँ पे यहुदा का जो राज था उसका अंत हो गया और वह इस चानी थी कि दाउद की गदी पे बेटने वाले की कमी नहोगी पर यहाँ पे पुरा रुक गई पुरा इत्यास रुक गया पुरा यहुदा का जो राज था वो रुक गया उसको वबिल में लेके गए यर्मिया में 28.4 में यही बात लिखी है मैं यहुदा के राजा यहुदा के पुत्र यकोन्या और सब यहुदी बंदियों को भी जो बेबिलोन गए हैं इस थान में लौटा लियाओंगा यहां पे यहो याकीम का बेटा यहो यकोन्या यकोन्या है और यह यकोन्या है वही यहो याचिन है उसके बारे में दूसरा अभ्यास है पर यही है उसका नाम यहां पे यू लिखा है यर्मिया ने और वही नए नियम में यहो क्या ही है यकोनिया यकोनिया नए नियम में यकोनिया दिखते है यकोनिया आपको पुराने नियम पुराने में यह दिखाई नहीं देता है पर यहाँ पे यर्मिया में दिखाई देता है यकोनिया कौन है यही है जो मत्ती पहला द्याए बारवा पद देखोगे या पहला इत्यास तीसरा ध्याई सत्रा पद देखोगे तो यह यहो याकिन भी है उसका बेटा सेथलेल है और सारी वनसावली शुरू होती है इसमें यह यह जो हमने आज देखना चाहते कि क्या है यह इत्यास और क्यों दाउद के संतान या दाउद का बेटा ने राज करना है या न करना है ये शुमसी क्यों राज करने लगे लोगों का सवाल है कि यहाँ पे सराब दिया गया कि यह जो यहो याकिन ने जो गल्ती की और यर्मिया ने भविस्यवानी की कि यह जो यहो याकिन याकिम है अब नहीं चलेगे और दाउद का राज भी न होगा जैसे हमने यर्मिया में पड़ा यर्मिया उसका कौन सा पड़ा था हमने 36-36 वापद पड़ा था यर्मिया 36 और 30 रभु का वचन ये यहोयाकिम राजा यहूदा का राजा उसके लिए और यहुदा का राजा यानि दाओद के बेटे का राज वही यहुदा के राजा उसके विशे में कहा था इसलिए यहोवा, यहुदा के राजा, यहोयाकिम के विशे में यहो कहता है, यहोयाकिम ने सारी गल्ती की, इसलिए परमे सरगुस्ता होके क्या बोलता है? उसका कोई दाउद की गद्दी पर विराजमान न होगा तो ये शुमसी कैसे हो गए ये सवाल है या सचा ये है कि ये शुमसी वो तो दाउद का जो बेटा सुलेमान था सुलेमान का बेटा वो रेहुबाम था और सारे जो बच्चे आए वहीं से यहुदा का राजस्वा से उसका सुरू हुआ हमें ये थोड़ा इत्यास पता है जैसे बाइबल में हमें मिलता है देखने को कि कैसे ये इस्राहिल के राज्य का विबाजन हो गया पहले इस्राहिल का राज था लोगों ने चाहा कि हम सारे बारा जो कूल है सारे परिवार है बारा बच्चे है उसके सारे बेटे है सब काका मामा सारे है ये सारे परिवार में हमें एक राजा चे और साउल राजा को पहला इस्राहिल का राजा गोसित किया गया उसके बाद दाउद का राज आया दाउद ने पुरे इसराइल पे राज किया और वो भी दाउद का राज इसे भी इसराइल का राजा माना गया सुलिमान को भी इस्राहिल का ही राजा माना गया पहला इत्यास 23 अध्याई पहला पड़े दाउद बड़ा उम्मर उसकी हो गई बुड़ा हो गया और उसके जगा पे सुलिमान ने दाउद की जगा पे राज किया लहाँ पर लिखा है इस्राइल पर सुलिमान ने राज किया तो यह जो यहुदा का राज है वह आगे जाके उसका अभी बाजन होता है और आगे पढ़ेते हैं तो हमें पता चलता है इसके बारे में पहला राजा 11 जाए 43 यानि 43 वापत देखते हैं तो सुलिमान जब मर गया सुलिमान दाओद का बेटा वो मर गया पहले था साउल राजा इस्राइल का राजा फिर था दाओद राजा इस्राइल का राजा सुलिमान उसको भी इस्राइल का राजा कहा जाता है और दाओद की ग गोतर या यहुदा के परिवारों पे ही दाउद राजा न था पर दाउद यहुदा कुल का भी राजा या यहुदा का राज का भी राजा और इस्राइल जो था पुरा याकुब का नाम इस्राइल और वो जो बारा बच्चे थे उस पे भी यहुदा यह दाउद ही राजा था 43 पद पढ़ते हैं और सुलेमान अपने पुर्खाओं के संग वो मर गया और उसको उसके पिता दाउद के नगर में मिट्टी दी गई और उसका पुत्र रहुबियाम उसके स्थान पर राजा हुआ अभी यह रहुबाम है उसने गाद्दी संबाली लेकिन आगे जाके लोगो 31 पद उपए देखें के तो लिखा है तब उसने यरुबाम से कहा दस टुकड़े ले ले क्योंकि इस्राइल का परमेश्वर यहवा यह कहता है सुन मैं राज्य को सुलेमान के हाथ से छीन कर दस गोत्र तरे हाथ में कर दूँगा यहाँ पर देखते हैं एक अलग राजा हो जाता है दस राजो का राजा इस्राइल का राजा गिना आ जाता है और सुलेमान का बेटा जो अलग अलग जो आते हैं सारे वो सारे बारवाद्याई पहला राजा बारवाद्याई 21 पद में रवाबाम जो था वो यरुसालेम आ उसका यहुदा के घर उपे वो राज करने लगता है और यहुदा का राज अलग हो जाता है दस राजयों दस बच्चों का एक राजय इसराहिल का हो जाता है और जो बिन्यामीन है और यहुदा है उनके अलग हो जाते हैं वो यहुदा के खोतर में आ जाते हैं तो जूड जात बाखी के सारे इसराइल में इसराइल का राज्य अलग बना देते हैं ऐसी सारी कहानी है तो दाउद को कहा गया था कि दाउद तेरे राज्य में तेरे सिहासन पर यानि दाउद का जो सिहासन था वो यहुदा पे न था वो तो इसराइल पे था इसलिए येश्व मसी जो आए वो यहुदा का राज्य का राजा न था पर येश्व मसी तो इसराहिल का राजा था तो एक सच्चा यह है कि जो भई स्यवानी जो थी कि यहुदा के राज्य में अंत हो गया हो जाएगा तो सच्ची वो बात थी, हाँ येश्व मसी दाउत के यहुदा के जो राज था, वो राज कि में येश्व मसी गदी नहीं संभालते हैं, लेकिन वो इसराहिल की गदी संभालते हैं ये शो मसी को इस्राइल का राजा भी हमें पता है उसे कहा गया माला गया है जब ये शो मसी धर्ती भे थे उसने जब राज किया लूका के स्माचार में यदि हम देखे तब लोग चिला के कहते ये तो ये हू इस्रायल का राजा आए और जो परमे Jessica ने जिसको भीजाए अच्छा लुक योहन ना बारवाद है तेरा पद में लिखा है सारे खजूरी की डाली लेके निकल पड़े हुसाना हुसाना कहते हुए और कहने लगे इस्राइल के राजा धन्य है इस्राइल का राजा जो गदे पे बेट के आता है क्या कहा गया इस्राइल के राजा येश्व मसी को इस्राइल का राजा गिना गया और माना गया जब नाथानायल उसके बारे में जेके देखते योहन ना पहला द्याई उसका उन पचास अध्याई वचन उसमें नाथानायल जो येश्व के पास पहली बार आता है वो देखके येशु को कहने लगता है रबी आप तो इसराहिल के राजा हो तो ये लोग इसराहिल के राजा की रहा देखते थे बाट देखते थे मारक उसका पंदरा अध्याए बतिस पद में भी जब येशु मसी को कुरुसित किया गया तबी भी कहा गया ये इसराहिल के राजा को क्या हम करें कहें इस्राइल के राजा यदि तू सही में इस्राइल का राजा है तो कुर्स पे से उतरा ऐसे सारे लोग उसकी मजाग करते थे लोग नहीं मानते थे कि ये इस्राइल का राजा है तो येशु मसी को यहुदा का राज्य का राजा नहीं गिना गया पर लेकिन येशु मसी को इस्राइल का राजा गिना गया जैसे साउल इस्राइल का राजा था दाउद को इस्राइल का राजा के कहा गया सुलिमान को इस्राइल का राजा गया कहा गया पुराने नियम में हम देखे यदि तो ये दाउद को जो कहा गया था क्या कहा गया था हम पढ़ेगे तो यह यह शाया यह शाय नभी की किताब नौवा द्याय साथ वापद यहाँ पे दाउद को भरिस्यवानी दाउद के लिए भरिस्यवानी की गई थी उसकी प्रभूता सरवदा बढ़ती रहेगी और उसकी शांती का अंत न होगा इसलिए वह उसको दाउद की राजगदी पर इस समय से लेकर सरवदा के लिए न्याय और धर्म के द्वारा पिर किये और संभाले रहेगा तो येशु मसीग आने के थे वह मसी है वह मसी जो आएगा वो दाउद की गदी पर बेठेगा न की जो यहयाकीन था जिसने गल्टी की और उसको जैसे भवीस्यसिवानी की गई कि तेरे कड़ी पर कोई बेठेगा नहीं तो वो यहुदा की गदी पर येशु मसी नहीं बेठते लेकिन येश्यमसी वो इस्राहिल की गद्दी पे बेटते है और वो इस्राहिल का राजा था और एक बाद हम देखते हैं ये जो यो याकिम जो है वो सुलिमान के जो वनसज है उसमें से आता है लेकिन येश्यमसी जो आए वो मर्यम के द्वारा उनका जनम हुआ पहला इत्यास उसका तिसरा अध्याई उसका पाँचवापद यदि देखे तो दाउद के जो बच्चे थे दाउद के कई सारे बच्चे थे उसमें जो बच्चा था वो था सिम्योन था सुबाप था, नाथान था, सुलिमान था और ये जो चार थे वो बाज सुबा से हुए थे पाँचवापद यरुशलेम में उसके ये पुत्र उथपन हुए आप ऐसे पढ़ो दाउद के यरुशलेम में दाउद के ये पुत्र उथपन हुए अर्थात, सीमा, सुबाब, नातान और सुलिमान ये चारो अमियल की बेटी बदसेबा से उत्पन हुए ये बदसेबा अलग है अमिनन की बेटी वही है और यही है वो जो उर्याहित्ती की पत्नी है पर इसकी मा का नाम लेके यहां पे लिखा गया है पहला इत्यास तीसरा दे पहला पद दाउत के पुत्रों जो है बरॉन में उससे उत्पन हुए वे ये है जेठा अमनोन जो रिज्रेली अहिनुआम से दूसरा दनियल जो करमेली अभिगेल से उत्पन हुआ तो यहां पे देखते है कि हगी हगित बच्चे जेठा अमनोन जो इज्रेली अहिनुआम यह सारी उसकी पत्निया है उसमें से सारे बच्चे जो होते उसके विसवाई में हम यह देखते सुलिमान जो है उसको इतने सारे बच्चों में से गिना गया सुलिमान के सारे बच्चे थे जैसे दुसरा यह इत्यास में सुलिमान का बेटा रोहाबाम और उसके जरी अभिया से आसा और यहसाफाट और सारे जो बच्चे आए वहील यहूदा के सारे राज्य में राजा होते गए लेकिन जो हम लुका का सुसमाचार जदी पढ़ते हम, लुका का सुसमाचार उसका तीसरा अध्याई दाउद का जो बेटा है नाथान, उसके बारे में हम देखते हम वाँ पे वच्छन है, 23 वच्छन, 24 वच्छन, 20 वच्छन, कौन सा है? महां उपे देखो, उपे है, तीसरा अध्याई में, लुका का सुसमाचार, गुरादी बाइबल, कई गलम जे? बढ़ो, हलो, चेक गुरादी में लिखा है, या हिंदी में लिखा है? जो और से बोलो, 24 वच्छन, कौन सा वच्छन? 24 वच्छन, कौन सा ध्याई? लुका तीसरा अध्याई अध्याई, बहुत अच्छा, प्रेस गवाट, फिर और वह मतात का, और वह लेवी का, और वह मल्की का, और वह यन्ना का, और वह युसुफ का और वह मतनिया का, और वह आमोस का, और वह नहुम का, और वह असलिया का, और वह नाथान लिगा है न, वह दिखो न, विराती में, अभी हिंदी में पड़ेगे, 31 वचन, 31 वचन, बाइबल में देखो, यहां ममत देखो, और वह मलया का, और वह मिना का, और वह मता का, और वह नातान का और वह दाउद का तो नातान भी एक बेटा था और हम जदी हम मत्थी की सुसमाचार में पढ़े गए पहला द्याई में तो सुलेमान का सुलेमान दाउद का बेटा दाउद का है दो बेटे यहां पे देखते हैं नातान भी है और रुसा है कौन है सुलिमान बहुत अच्छा बलो नाथान दाओद का बेटा और सुलिमान भी दाओद का बेटा पर सुलिमान के जितने भी बच्चे हुए पहला जो राब रोअबाम आया उसके जारे बच्चे वो सारी वनसवाली चली और नाथान बीचारा था उसका कोई बच्चे वह सारे यहां पर दाओद के सियास नपर नहीं भी यहुदा के राजव के वो राजा न हुए लेकिन ये सारे इनके बच्चे उनका परिवार में ही सारा राज चला दाओद के कई सारे बच्चे हुए थे लेकिन उन में से किसी ने न राज किया लेकिन सुलिमान की गद्दी पे सुलिमान के फिर उसका बेटा वहीं पे बेटा वो मर गया उसका ही बेटा बेटा वो मर गया फिर उसका ही बेटा बेटा ऐसे वो गद्दी चलती रही और जब यह याकिन आया तब उसने जो गलती करी और कहा गया अभी तेरा बेटा नहीं ब यहुदा का राज बंद हो गया और इस्रायल का भी राज सारा बंद हो गया, सारे लोग चले गए, बाबिल ओन में वहाँ पे बाबिल में और वहाँ पे सारे बंदी में चले गए, फिर वहाँ से वो सित्य साल तक वहाँ पे रहे और फिर वापिस निकलते और तब जाके ये सारे जो इस्राइल का राज था वो सारा बंद हो गया था कोई राजा न था सिर्फ जो याजक थे वही लोगों ने मंदिर सुरुआत किया मंदिर मानना फिर से मानना सुरू किया और लोग फिर से आराम से जीने लगे पर उसके बाद भी कई राजा आए फिर तो ये रोमन की सामरा जब भी हुआ पर कोई राजा न था हेरोध जो राजा माना जाता है वो भी ऐसे ही उनका राज बड़े लोग थे उनका राज चलता रहा पर इस्राइल का राजा ऐसे कोई था नहीं पर जब येशु मसी आया तब कहा गया कि आप इस्राइल के राजा हो जाओ आप को हम चुनते बले ये ये हेरोध है यहाँ पे बड़ा नाम उसका है पर फिर भी लोगों ने येशु को चुना बाइबल में तो जो येशु है उसके विशाय में जो हम पढ़ते है यहन्ना अट्राद्या उसका चितिस पद में येशु मसी जब पिलाथ उसके पास खड़े रहते है पिलाथ जो था वो तो रूमन का राजा मानो या उसका बड़ा उसका प्रदान का है उसका पुरा राज्य था ये पिलाथ के पास जब येशु मसी खड़ा होता है और कहता है पिलाथ कहता है तु मुझे जवाब दे तू क्या यहुद इसराइल का राजा है क्या लिखा है चतिस वापद प्रभी येशु ने उत्तर दिया येशु मसी का राज यानि येशु का राज पहले से था अगर पुराने नियम में पड़े भजन सहीता उसका 48 यानि 38 वाद याए दूसरा पद में लिका है खूपसुरत एक सहर है जो आकास में है आसमान में और वो एक पवित्र हमारा सियोन का परवत है आसमान में वही का वो एक बड़ा हमारा यहोवा प्रभू राजा है दूसरा पद सियोन परवत उंचाई में सुन्दर और सारी पृत्वीक के हरश का कारण है राजा धी राज का नगर उत्री सिरे पर ले राजा धी राज का नगर है वो तो और 95 पड़ेगे बजन सहीता उसका पचानने इसका तीसरा पद हमारा यहोवा बड़ा बड़ा देवता है बड़ा परमेस्वर है सबसे बड़ा परमेस्वरमा यहोवा है क्योंकि यहोवा महान इश्वर है और सब देवताओं के उपर महान राजा है तो वो महान राजा है और वो आसमान में रहता है और वो जब धर्ती पे आया उसको पुछा गया कै तू राज आये तब येशु ने कहा हमेरा राज है पर यहां का ने उपर का राज है तो उपेस से आया वो धर्ती पे आया उसने कहा देखो लोगो मत्य किस्व समाचार पांच पाद है पैतिस्वा पत्वचन पद में येशु ने कहा तुम ये धर्ती पे के सम मत खाओ ये तो परमेश्वर का पैर रखने की जगाए चोटी है और ये सलम के भी मत्स आप सम सम खाओ सौगन मत खाओ क्योंकि वो तो बड़ा महाराजा का वो नगर है वहीं पे मैं राज करूँगा पैतिस्वा पत्वचन मत्ती पांच पैतिस न धर्ती की क्योंकि वो उसके पाओं की चौकी है न यरुशलेम की क्योंकि वो महाराजा का नगर है तो ये सलम जो है वो महाराजा का नगर है येश्य मसी वो दाउद के सियासन पर जब बेटते है उसको राजा माना जाता है गिना गया या भेजा गया उसको सवाल ये है कि वो मसी दाओद का बेटा कहा से तो वो सुलिमान के वहां से जो यहुदा के गोतर या यहुदा के राज था उसमें उसने राज न किया पर ये शुमसी इसराइल का राजा उसको चुना गया इसराइल का राजा जो है उसमें सारे इसराइल यानि याकुब के सारा बारा बच्चे में से ही उसको आना था उसको दाउद के ही बच्चे में से नहीं पर उसको कहीं से भी वो आ सकता था जब येश्व मसी ने सवाल किया यहूदी लोगों को मत्ती इसका बाविस्वाद्याई 44-45 44-45 लोगों को येशु ने सवाल किया कि ऐसा लिखा है कि पुछा गया कि येशु ने का आप क्या मानते हो मसी जो परमेस्वर भेदने वाला है येशु ने पूछा मसी जो परमेस्वर भेदने वाला है वो किसका बेटा है तब लोगों ने का वो तो दाउद का बेटा है तब ये तो उसको प्रभू कहता है वह लिखा है मेरे प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा तुमेरे दाइनों और बेट जब तक तेरे जो सारे सत्रुवे उसको मैं अपने पैर उतर न लौदू तो यहां पर येश्व मसी सवाल करता है कि दाउद का वो बेटा हो है यदि आप ऐसे मानते हो तो दाउद को प्रभू क्यों कहता है तो सची बात है येश्व मसी दाउद का बेटा ऐसे माना जाता है क्योंकि वो मर्यम की और से और मर्यम तो नाथान की बेटी वहां से वो आया इसलिए ऐसा मानते है कि वो दाउद का ही बेटा दाउद का बेटा नाथान नाथान से मर्यम मर्यम से येश्व मसी का आना हुआ पर दाउद का बेटा सुलिमान सुलिमान का बेटा रियोबाम उसके बेटे के बेटे जो सारे आये और महां पे यहुदा का जो राज हुआ य उसने सारी गल्टी की और सारे बबिलॉन में चले गए और वहां से राज का अंत हो गया और कहां कहने लगे प्रभू कि अब से ये गद्धी पे कोई न बेठेगा तो यहुदा के राज में नहीं पर पुरे इस्राइल के राज में तो बेठने वाला को परमेसर ने भेजा ये शुमसी वो जदि हम पढ़े हिबरानी उसका साथ पाध्याए एक से तीन पद मल्की सदेख जो था पुराने समय नियम में हम देखते वो वो तो सालिम का राजा और वो तो सालिम का राजा और जो जिसका कोई गोतर नहीं या जिसका कोई बाप नहीं न कोई मा नहीं न उसका दिन का आरहम न उसका आयुसाय का अंध ऐसा जो ये मल्की सदेखे वो राजा था सुलिमान सालिम का राजा कहा जाता है उसको तो ये तो ये जो सेवक है हिबरानी पत्री लिखता है वो ऐसा समझाता है कि मल्की से दे कहां से वो याजक बन गया यदि याजक बनना है तो लेवी विवस्त लेवी के जो बच्चे है उसमें से उसको आना है तो लोग सोते थे कि यहुदा दाउद के सियास पर बिराजने वाला कोई भी हो तो उसको भी दाउद के ही बच्चा होना जरूरी है पर येशु मसी तो आसमान से आया और ना उसका कोई बाप ना कोई इसकी मा और वो उसको परमेस्वर ने दाउद के घराने पे और इसरायल के घराने पे उसको चुन लिया और उसको वहाँ पे रखा जो पहले से आस्मान में था तो दाउद के लिए जो भविस्यानी की गई थी कि तेरे बच्चे जो है वो उसका राज सदा रहेगा पर यह याकीम के बेच्चे सदा राज न करेगे तो यह दोनों भविस्यानी सच हो गई हम पढ़ते हैं जो दाउद के विस्याई में दाउद के राज का अंतन होगा अपुमिला यह में आपर बच्चे प्रभूता सरवदा बढ़ती रहेगी और उसकी शांती का अंतना होगा इसलिए वह उसको दाउद की राजगदी पर इस समय से लेकर सरवदा के लिए न्याय और धर्म के द्वारा तिर्क किये और संभाले रहेगा तो यहाँ पर यह बहुत चाने थी कि दाउद के सियासन पर मैं बिठाओंगा उसको दाउद वो यहुदा का राज्य का राज्या न था लेकिन वो तो इस्राइल का राज्या था कई सारी पुराने नियमों में 22 जमानी दाउद के लिए की गई थी कि दाउद के सियासन पर बेटने वाले की कमी न होगी और सदा राज होगा लिकिन यह यह याकीम जो आया उसके आने के बाद यहुदा का राज था उसका अंत हो गया लुका का सुस्माचार यदें पड़े लुका का सुस्माचार उसका पहला द्याई उसका तेतिस वचन और वह याकुब के घराने पर सदा राज्य करेगा और उसके राज्य का अंतना होगा पड़ो वह महान होगा और परमप्रधान का पुत्र कहलाएगा और प्रबू परमेशर उसके पिता दाूत का सिहासन उसको देगा और वह याकुब के घराने पर सदा राज्य करेगा और उसके राज्य का अंतना होगा आमेन तो यह बहुत स्यावानी की गए थी वही बात दूद भी कहता है कि वो राज अंत न होगा ऐसा राज्या प्रभू भेदने वाला है पड़ो पंसा है बाई सब्सक्राइब पड़ो यर्मिया चटीस और उसका बद्थिसमाथ है कलम पड़ो कौंसा वचन है अध्याई चटीस अध्याई और उसका तीसमाँ वचन कौंसा है पुस्तक यर्मिया यर्मिया इसले यहुआ यहुदा के राजा यहुयाकिम के विशे में यह कहता है उसका कोई दाओं की गद्धी पर विराजमा न रहेगा और उसका शुब ऐसा फैक दिया जाेगा कि दिन को धूप में और रात को पाले में पड़ा रहेगा यहां पे यह सिराप यहोयकीम जो राजा था यहुदा का राजा उसको कहा गया और यहुदा का राज्य का अंत हो गया अक्नि इस्राहिल का राज्य सुरूरी राज चलता ही रा और वो यसे प्रभू ने दाओट से वचन दिया यसे वो येश्मसी को बिठा कि अब सदा का राज हो गया प्रेजलोट तो लोग का जो सवाल होता है कि दाउद के सियासन पर येशमसी बेठे और जहां पे दाउद के सियासन पर तो यो यहाई याकिम के द्वारा अंत हो गया और कहा गया अब यो कोई बेठेगा नहीं वो तो यहो याकिम जो था वो तो यहुदा के राजा यहुदा का राज्य का राजा था तो वहां पे गद्दी पे बेठने की बात नहुई थी लेकिन इसराइल की राजा राजा दाउद जो था उसकी गद्दी की बात हो रही थी तो येशमसी दाउद जो इस्राइल का राजा था उसकी कद्धी पे बेठा येश मसी प्रजलॉड तो हमें ऐसे सारे इत्यास की बाते भी हमें थोड़ी उसको स्टड़ी करना जरूरी है प्रजलॉड प्रभु और कौासिर दे साहई करें समधने के लिए और ये सारा जो इत्यासे मैं चाहूँगा आपको फिर से ये सारी बाते को सुननी है और प्रभु के वच्छन के जो सारे इत्यासे उसको हमें मनन भी करना है अमें प्रभु साहई करें समधने के लिए अनुगर दे और प्रभु के ये श्मसी के नाम में जुकते हैं धन्यवाद ये सारी बातों के लिए आपने जो स्राब दिया वो यहुदा के राज्य के बेटने वाले को स्राब दिया लेकिन दाउद तो इस्राहिल की गद्धी पर इस्राहिल के राज्य का राजा था और वो गद्धी पर सुलिमान बेठा और वही गद्धी पर ये श्मसी आपको बिठाया गया और दाउद ने आपको देखते हुए कहा मेरे प्रभु प्रभु हम आपकी अराद ना करते आपके लिए जो सारी भविसानी थी उन्होंने यहुदा के राज में राज किया यहुदा का राज यहुदा का राज कहा गया और इसरायर के राजा सारे खराब थे एक भी अच्छाना था आपने प्रभु ऐसे लोग को हटा के आपने प्रभु जो दाउद को बच्चन दिया था आपने उसके जीवन के द्वारा प्रभू हुए हमने पढ़ा जो बविस्यवानी जो की थी आपने पूरी की धन्यवाद प्रभू आपके सारे बच्छनों के लिए हम प्रभू ये विस्वास करते हैं कि आपका जो आपने जो भई स्यानी की थी वो पूरी भी हुई है और हरे को सहाय करना समधने के लिए दन्यार फिर से जो बात बोई गई है सो गुणा फल आई युश्मस के नाम में आमेन, आपे मिल्सेग वाधना साथमे रहे कास्तमाना वाराबात कावना फवित ओग। आपके छेयख में आपके लिए अवाज सखेवश्मान के लिए दिन्रू जाए आपके लिए जोनिन्माफ करीए जोनिन्माफ करो प्रशनलाओ ग्राज शेर ताप्राक महिमाद, सगास तमारा शेर, आमें, अमें प्रेस लॉट, थैंक यू शेर रही साथ उसका मैसी का होता शालू मेरी भाइ, शालू मेरी बे शालू चलो, चलो, तिसमे लहा कबाया, आपको फरने शामिलाया, चलो, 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 आपको रहो साम, हम से रोज कर बाद, चलो, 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 मेरी बाई, चलो, मेरी बेड, चलो, चलो, तो वे इस्राइब, चलो, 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 चल Haleluya, Haleluya